गुड़हल के पौधे में जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती है, वो कीड़ों के अटैक की होती है। अगर अपने पौधे को प्रॉपर न्यूट्रिशन और खाद देने के बाद भी अगर आपके पौधे में फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो इसका सबसे बड़ा कारण इस पर कीड़ों का अटैक हो सकता है। आमतौर पर गुड़हल के पौधे को एफिड्स, वाइट फ्लाइज, स्पाइडर माइट्स या फिर मिलीबग जैसे कीट हानि पहुँचा सकते हैं। मेरे गुड़हल के पौधे पर जो सबसे ज़्यादा मुझे कीड़ों का अटैक दिखता है वो मिलीबग का दिखता है। मिलीबग सफ़ेद रंग के बहुत छोटे छोटे कीट होते हैं जो कि पौधे की पत्तियों, फलों और टहनियों पर गुच्छे के रूप में चिपके रहते हैं। पौधों पर मिलीबग का प्रकोप होने पर पत्तियां पीली पड़ने लगती हैं, पौधों की ग्रोथ रुक जाती है। मिलीबग बहुत ही कम समय में अपनी संख्या कई गुना बढ़ा लेते हैं और गार्डन में लगे कई सारे पौधों को भी इन्फेक्टेड कर देते हैं। जब भी पौधों पर मिलीबग का अटैक होता है, इसके कारण पौधे पर कई सारे सिम्टम्स नज़र आते हैं। मिलीबग अपने नुकीले मुंह को पौधों की पत्तियों या फलों में डालकर उसमें से रस चूसने लगते हैं। रस चूसते समय मिलीबग पत्तियों और फलों में विषैला पदार्थ और साथ ही शहद के जैसा चिपचिपा पदार्थ भी छोड़ते हैं। चिपचिपे पदार्थ हनी ड्यू के कारण पौधों पर चींटियां भी चढ़ने लगती हैं और साथ ही पत्तियों पर काली फंगस भी लग जाती है, जिसके कारण पौधे की पत्तियां पीली होकर गिरने लगती हैं, पौधे की ग्रोथ रुक जाती है, फल व सब्जियां पहले समय से पहले ही गिरने लगते हैं। मिलीबग से संक्रमित पौधा इतना कमज़ोर हो जाता है कि वह बिल्कुल ख़त्म होने के कगार पर पहुंच जाता है। मिलीबग से छुटकारा पाने के लिए कई सारे तरीकों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पौधे पे मिलीबग के जो अटैक है उसकी शुरुआत है तो एक से दो दिन में ही आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। अगर मिलीबग का संक्रमण बहुत ज़्यादा अगर हो गया है तो उसको कंट्रोल करने में एक से दो हफ्ते का समय भी लग सकता है। पौधे में मिलीबग का जो अटैक होने का जो मेन कारण है वो मौसम और जलवायु में परिवर्तन का होना है, लेकिन और भी बहुत सारे कारण हैं जिसकी वजह से गुड़हल के पौधे में मिलीबग्स का अटैक होता है। गुड़हल के पौधे में फ्लावरिंग बहुत ही अच्छी होती है, तो जो भी जो फूलों की जो मीठी सुगंध होती है जिसकी वजह से भी कीड़े इस पर अटैक कर देते हैं। जो पौधे प्रॉपर न्यूट्रिशन, पानी या फिर धूप की कमी के कारण कमज़ोर होते हैं, उन पर भी कीटों के हमले का खतरा बहुत ही ज़्यादा होता है। जब पौधे कमज़ोर होते हैं तो उनकी कीड़ों से लड़ने की क्षमता काफ़ी कम होती है, जिससे कि कीड़ों का अटैक करना और उनको नुकसान पहुंचाना बहुत ही आसान हो जाता है। अगर आप अपने पौधे को बहुत ज़्यादा पानी दे रहे हैं और आपके गार्डन में एयर सर्कुलेशन की कमी है तो भी मिलीबग्स जैसे कीड़ों का अटैक होना बहुत ही कॉमन हो जाता है। अगर आप अपने पौधे की प्रूनिंग करते हैं और उस पर किसी भी तरीके के फंगीसाइड का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो भी आपके पौधों पर कीड़ों का अटैक होने का खतरा बना रहता है। गुड़हल के पौधे से मिलीबग्स को हटाने के लिए अपने घर में ही इस्तेमाल होने वाली चीज़ों से पेस्टिसाइड बना सकते हैं। फिटकरी का इस्तेमाल लगभग सारे ही घरों में होता है।
पेड़ पौधों के लिए फिटकरी एक कीटनाशक की तरह काम करती है। किसी भी पेड़ या फिर पौधे में चींटी या कीड़े लग गए हों तो सिर्फ फिटकरी के इस्तेमाल से उनको दूर किया जा सकता है। अगर आपके पौधे की अच्छी ग्रोथ नहीं हो रही है या पौधे में कलियाँ नहीं बन रही हैं तो भी आप फिटकरी का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिटकरी को हम डायरेक्ट गमले की मिट्टी में भी दे सकते हैं। इसका या फिर लिक्विड भी बना के अपने पौधों में देंगे तो उसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। एक लीटर पानी लेके फिटकरी को आप उसमें चार से पाँच मिनट तक डिज़ोल्व होने के लिए छोड़ दें। इसके बाद जब पानी का थोड़ा सा दूधिया कलर हो जाए तो आप फिटकरी को उसमें से निकाल लें। इस पानी को हम डायरेक्ट गमले की मिट्टी में भी दे सकते हैं या फिर स्प्रे बॉटल में भर के हम पौधों के ऊपर इसका छिड़काव भी कर सकते हैं। जहाँ जहाँ भी मिली बग्स का अटैक हुआ है, आप स्प्रे बॉटल से उस पर छिड़काव कर सकते हैं। एक या दो इस्तेमाल के बाद से ही आपको पौधों पर इसका असर दिखने लगेगा। फिटकरी का पानी मिट्टी की उर्वरा शक्ति को भी बढ़ाता है। फिटकरी में एल्यूमिनियम सल्फेट और पोटेशियम सल्फेट के मिश्रण के कारण इसमें पोटेशियम के बहुत सारे गुण होते हैं जो कि पौधों के लिए बहुत ही उपयोगी होते हैं। फिटकरी के पानी का इस्तेमाल करने से पेड़ पौधों की ग्रोथ भी अच्छे से होती है और वो हमेशा हरे भरे भी रहते हैं। ऐसे में आप पौधों की सिंचाई भी फिटकरी के पानी से कर सकते हैं। पोटेशियम सल्फेट मुख्य रूप से पौधों के लिए महत्वपूर्ण खनिज होता है जो कि उन्हें निरोगी और स्वस्थ बनाए रखता है। फिटकरी को पौधों के लिए खाद के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पौधों को पोटेशियम व अन्य महत्वपूर्ण पोषक तत्व मिल जाते हैं जिससे वे हरे भरे दिखाई पड़ते हैं। फिटकरी को फूलों वाले पौधों के लिए खाद के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे पौधे मजबूत और स्वस्थ बनते हैं और उनमें फूलों की संख्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। मिली बग्स को हटाने के लिए आप अगर इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको एक ही बार में इसका अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। अगर अभी आपके पौधे पे मिली बग्स का अटैक अभी की अभी शुरुआत होती है तो आपको एक से दो बार में ही इसका बढ़िया रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। अपने गार्डन के पौधों को कीड़ों के अटैक से बचाने के लिए कुछ सावधानियाँ भी आप रख सकते हैं। गार्डन में सूखे पत्तों, पौधों के मलबों और खरपतवार को हटा के गार्डन में हमेशा सफाई बनाए रखें। पौधों की प्रूनिंग करते समय टूल्स को हमेशा सैनिटाइज करके इस्तेमाल करें। पौधों को स्वस्थ रखने के लिए उचित देखभाल जैसे पर्याप्त पानी देना, खाद और धूप आदि का ध्यान रखें, क्योंकि स्वस्थ पौधों पर कीड़े जल्दी अटैक नहीं करते हैं। गार्डन में अपने केमिकल युक्त पदार्थों का प्रयोग करने से बचें। अगर आप अपने गार्डन में फिटकरी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो कुछ सावधानियाँ भी रखें। बहुत अधिक मात्रा में फिटकरी का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि ज़्यादा मात्रा में फिटकरी का इस्तेमाल करने से पौधा जल भी सकता है। बहुत अधिक मात्रा में फिटकरी को गमले की मिट्टी में मिलाने से उस, उसकी जो पौधे की ग्रोथ है वो रुक सकती है। फिटकरी का इस्तेमाल अगर पानी में मिला के किया जाएगा तो वो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है। फिटकरी का इस्तेमाल या तो सुबह के टाइम करें या फिर शाम के टाइम करें। दोपहर के टाइम पौधों पे फिटकरी का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें।
फ्रेंड्स, इस तरीके से आप अपने पौधों पे फिटकरी का इस्तेमाल कीड़ों को हटाने के लिए व पौधों को स्वस्थ रखने के लिए भी कर सकते हैं। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी gardening.